नमस्कार। महाराष्ट्र, Uttar pradesh और बिहार में भयंकर सियासी तूफान आया हुआ है। आपको बता दें कि Uttar pradesh में जो घटित हुआ है वो बड़ा ही दिलचस्प है। इंदिरा गांधी की सरकार गिराने वाले जयप्रकाश नारायण की मूर्ति पर भाजपा सरकार ने अखिलेश यादव को माला नहीं डालने दिया। इससे नाराज होकर अखिलेश यादव ने नीतीश कुमार से खुलकर यह कह दिया कि भाजपा सरकार का समर्थन अब उन्हें छोड़ देना चाहिए, एनडीए छोड़ देना चाहिए नीतीश कुमार को। इसके अलावा महाराष्ट्र में अजीत पवार बीजेपी की कैबिनेट मीटिंग छोड़कर चले गए। बहुत कुछ हो रहा है। आप यूं समझ लीजिए कि हरियाणा तो बीजेपी जीत चुकी है, लेकिन मोदी के लिए कुर्सी अभी भी सुरक्षित नहीं है। हमारे साथ आज अशोक वानखेड़े सर है। अशोक सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
प्रणाम।
अशोक सर, जेपी नारायण की मूर्ति पर माला डालने से अखिलेश यादव को क्यों रोक दिया गया? अरे अगर माल्यार्पण कर देते, जयंती थी, तो क्या बिगड़ जाता भारतीय जनता पार्टी का? एक बात कही जा रही है कि जेपी जेपी नारायण ने इंदिरा गांधी की सरकार गिरा दी थी, तो भाजपा भी डर रही है कि कहीं हमारी सरकार तो नहीं चली जाए, इसलिए जयंती ही ना मनाने दो।
मुख्य रूप से प्रॉब्लम यह है कि भारतीय जनता पार्टी के पास अपने ऐसे आइकॉन कोई नहीं है। जो भी आइकॉन है वो दूसरे से उनको लेने पड़ रहे हैं। सरदार वल्लभ भाई पटेल हो, वो कांग्रेस के थे, वो भाजपा के, भाजपा ने कर लिए। भाजपा वीर सावरकर को अपना आइकॉन बनाना चाहती है, लेकिन वो बना भी नहीं पा रहे, हिम्मत भी नहीं हो रही है। दूसरी तरफ महात्मा गांधी को हाईजैक करके बैठे हैं। अब जयप्रकाश नारायण को भी वो अपना समझने लगे और जयप्रकाश नारायण को कुछ तो भी संघ के साथ जोड़ के संघी भी घोषित करे तो आश्चर्य नहीं हो। तो जयप्रकाश नारायण के कॉल पर या इंदिरा गांधी की सत्ता का दमन हुआ है, या इंदिरा गांधी जी ने इमरजेंसी जैसी, आपातकाल जैसी बहुत घनघोर गलती की है, तो वो पूरा जयप्रकाश नारायण को श्रेय जाता है कि जयप्रकाश नारायण का आंदोलन इतना तीव्र था।
हम्म। हम्म।
जयप्रकाश नारायण, लोहिया, जयप्रकाश नारायण, किशन पटनायक, ये वो उस समय के लोग थे कि जिन्होंने समाजवादी विचारधारा को जिंदा रखा। उसके बाद फिर जो दूसरी लाइन आ गई, फिर मुलायम सिंह आ गए, और मुलायम सिंह के बाद अखिलेश आ गए, उसके तरफ दूसरी तरफ लालू यादव, नीतीश, जॉर्ज, ये लोग सब उस, उस पीढ़ी के लोग हैं। लेकिन फिर डिटोरिएशन भी हुआ। लेकिन आज भी समाजवादी के नाम पे कम से कम कुछ राजनीतिक दल तो जिंदा है।
हम्म। हम्म।
मुझे लगता है कि किसी भी राजनेता का, किसी भी आइकॉन जो होता है, चाहे जयप्रकाश नारायण है, चाहे महात्मा गांधी है, जवाहरलाल नेहरू है, ये तमाम अटल बिहारी वाजपेयी है, ये लोग इस देश के धरोहर है। इसे भी किसी, इसे किसी एक राजनीतिक दल का बपोती नहीं है।
हम्म।
सब, वैसा देखा जाए तो शहीद भगत सिंह लेफ्ट वामपंथी विचारधारा के थे, तो कल वामपंथी विचारधारा वाले लोग कहें कि भाई तुम कोई और उन पे हार ही नहीं पहना सकते हो।
तो सर हाँ।
शहीद भगत सिंह इस हर देश के युवाओं की धड़कन है।
हम्म।
तो आप उसको कैसा कर सकते हैं? मुझे लगता है कि ये थोड़ी प्रगल्भता लानी चाहिए नेताओं ने। ये छिछोरापन है, किसी को माल्यार्पण करने से रोके, किसी पे कुछ करने से रोके। तो कल इसका मतलब कल अखिलेश की सरकार आई तो अटल बिहारी वाजपेयी के जयंती पे वो उनकी माल्यार्पण करे और बीजेपी वालों को रोक दे,
हम्म। हम्म।
ये ये छिछोरापन है। लेकिन ठीक है, उन्होंने वहां से वापस आ गए, आ, जो मैसेज देना था वो देने में सफल हो गए।
हम्म।
और मुझे लगता है कहीं ना कहीं ऐसे मैसेजेस जनता के बीच में सरकार की छवि और खराब करती है। जनता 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 बहुत ओछा विचार है ये, किसी को माला नहीं डालने देना, क्योंकि माला डाल के कोई
हम्म। और सर तर्क तर्क ये दिया गया कि अगर akhileshyadav वहां जाएंगे तो सांप बिच्छू काट लेंगे।
तो भाई साहब बिच्छू काट लेंगे तो अखिलेश को काट लेते थे, इनको क्या है? तो फिर मुझे ये कहना है कि वहां सरकार किसकी चल रही है अभी पिछले पांच साल और अभी ये दो, दो साल, सात साल से तो योगी आदित्यनाथ वहां सरकार चला रहे हैं।
हम्म।
क्या योगी आदित्यनाथ की सरकार जयप्रकाश नारायण को इतना अपमानित कर रही है कि उनके स्टैचू का रखरखाव भी नहीं कर पाए,
हम्म।
कि वहां सांप बिच्छू इकट्ठा हो गए? सांप बिच्छू बिच्छू कहाँ इकट्ठा होते हैं? जहां अटाला पड़ा रहता है, खंडहर में होता है।
खंडहर में। हम्म।
तो क्या आपने जयप्रकाश नारायण का जहां मूर्ति लगी हुई उस पूरे क्षेत्र को इतना निगलेक्ट किया कि वो खंडहर हो गए? तो आप क्या कोई आप, इसका मतलब क्या किसी ने आज हार ही नहीं डाला जयप्रकाश जी के वहां पे?
हम्म।
ये तो बड़ी अजीब बात है। कल कोई कहे कि आप महात्मा गांधी की समाधि पे नहीं जा सकते क्योंकि वहां आपको बिच्छू काट लिया तो, लेकिन वहां बिच्छू गए कैसे?
और सर अखि, akhileshyadav के घर के बाहर आरएएफ लगा दी, पीएसी लगा दिया, पूरा बटालियन वहां तैनात हो गई, बस कीड़ा काटनी बची थी।
नहीं नहीं, ये ये ये, ये सत्ता का नशा है, ये सत्ता का नशा है। जनता देखती है इसका, देखिए जनता रिएक्ट करती है, जनता देखती है। लोकसभा में जो हश्र हुआ बीजेपी का, इससे बीजेपी को सीख लेना चाहिए। और इसके बाद भी नहीं सीख लेते तो लोकसभा आने वाले विधानसभा में भी यही हश्र होगा।
हम्म।
ये देखिए, शिशुपाल का हत्या के पहले श्री कृष्ण ने उनको पूरी गालियां देने दी।
हम्म, हम्म, हम्म।
उनके गालियों पे जब उत्तेजित हो पांडवों का राज्यसभा उत्तेजित हो चुकी, अर्जुन से लेके भीम तक और स्वयं बलराम उनके जो भाई थे श्री कृष्ण, सभी क्रोधित थे वहां पर। क्या शिशुपाल इन सबसे बड़ा नहीं था? इनमें से कोई भी शिशुपाल की हत्या कर सकता था, लेकिन श्री कृष्ण ने कहा कि मैंने वचन दिया है कि इसकी सौ गुने माफ करूंगा, तो पूरे गुने माफ, पूरे गुने कर ले।
हम्म।
अब यदि इन्होंने, इन्होंने अपना पाप का घड़ा पूरा करने के लिए ऐसी छिछोरी हरकत पे उतर आए, वो किसी का भी हो, कल अटल जी की पुण्यतिथि पे यदि अखिलेश ऐसा करेंगे तो हम अखिलेश को भी ये ऊंची राजनीति और छिछोरापन कहेंगे।
हम्म। हम्म, हम्म।
क्योंकि जब तक वो आदमी जीवित था, एक विचारधारा के साथ था, प्रधानमंत्री बना, उस आदमी ने सबको साथ में रखा। narendra modi जी ने कई बार बड़ी प्यार से बात की मुलायम सिंह यादव से, तो वो क्या सब नौटंकी था?
हम्म।
सिर्फ जनता के सामने फोटो अपॉर्चुनिटी थी। यदि मन में आपको प्रेम है तो मुझे नहीं लगता आज आज भारत, आज अखिलेश की एक वजह वजूद है।
हम्म।
आज देश की सबसे तीसरी बड़ी राजनीतिक दल के वो नेता हैं।
हम्म।
Uttar pradesh में लोकसभा में सबसे ज्यादा सांसद जिनके पास है उसके नेता है वो। लोकसभा के चुनाव का मत प्रतिशत हम देखें तो आज Uttar pradesh में उनके, उनकी, उनको चाहने वाले लोग सत्ता में हैं।
हम्म।
मतलब उन सबसे ज्यादा Uttar pradesh में लोग उनको चाहने वाले हैं। यदि मैं उस अनुशंसा से जाऊं तो
हम्म।
आप पांच साल के लिए सरकार में हैं, लेकिन आप ऐसा करके और अपनी प्रतिमा गिरा रहे हैं। क्या संघ को ये सवाल है, या फिर ये वो तमाम नानाजी देशमुख से लेके आडवाणी जी, अटल जी और वो तमाम जो लोग जयप्रकाश जी के साथ जनसंघ को त्याग कर जनसंघ को मर्ज कर दिया था जयप्रकाश जी के कहने पे, किसी एक नया राजनीतिक प्लेटफॉर्म खड़ा कर दिया था, तो वो जयप्रकाश जी के ही नेतृत्व में हुआ था ना, जयप्रकाश जी के कहने पे ही हुआ था।
हम्म, हम्म।
उस पूरे मूवमेंट के सूत्रधार जयप्रकाश नारायण थे।
बिल्कुल।
तो क्या जय, हाँ, तो क्या आप अटल जी का अपमान कर रहे हैं? क्या तब संघ का समर्थन नहीं था जनसंघ को समर्पित करने के लिए एक नई विचारधारा में? तो ये संघ का अपमान है, क्योंकि जयप्रकाश नारायण को तो सबने सर पे उठाया था।
हम्म।
तब अटल जी के लिए भी वंदनीय थे, संघ के लिए भी वंदनीय थे।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
तो जयप्रकाश जी को आप, अ, ये कहना कि मैं माला नहीं पहनाने देने जाना चाह रहे, और ये बहुत ही बद, बद, बिच्छू सांप काटते तो उनको काटते ना भाई साहब, आपको कौन कहता कि सांप ने कटवाया।
हम्म। और बिच्छू सांप से बचाने के लिए इतनी बटालियन, बटालियन लगाई गई है सर, ये सोचिए उत्तर लखनऊ में।
लगाई तो ये, ये, ये सब कहने के तो ये मैसेज जाता है लोगों की तरफ, और लोग, लोग इसको बहुत ही, खासकर लोग हमारे क्या है, हम एक ऐसे समाज से आते हैं प्रज्ञा जी कि जहां लोग मरने के बाद दुश्मन से भी दुश्मनी खत्म हो जाती।
हम्म। हम्म, हम्म।
चलो तुम्हारी कुछ विचारधारा वो समाज, वो समाजवादी विचारधारा के थे, आपकी विचारधारा अलग है, हार्डकोर हिंदुत्व की है, आपकी विचारधारा नहीं पड़ती, लेकिन मरने के बाद तो सब कुछ हो जाता है। आप जिस राम को पूछते हो, जिस राम की प्राण प्रतिष्ठा की आपने, उस राम को समझिए आप। राम की मूर्ति प्रतिष्ठित करने से नहीं होता।
हम्म।
उपनिषद में एक श्लोक है, वो श्लोक क्या कहता है? वो श्लोक कहता है कि भगवान की तो मूर्ति होती ही नहीं, जो समर्पित होते हैं उनके लिए निराकार ही ईश्वर है।
हम्म।
लेकिन कुछ लोग इतने मंदबुद्धि के होते हैं कि उनको ईश्वर समझाने के लिए मूर्ति की कल्पनाएं की गई। ये उपनिषद का एक श्लोक है।
हम्म।
तो चलो आपकी आस्था है, मूर्तियां बना दी। क्या रावण मरणासन्न स्थिति में जब थे तो उनकी प्राण ज्योति
हम्म।
समाप्त होने के पहले या प्राण त्यागने के पहले क्या राम जी ने नहीं कहा था लक्ष्मण से कि इस पृथ्वी से एक सबसे ज्ञाता आज स्वर्गवास हो रहा है।
हम्म हम्म।
जब तक जीवित है उनके चरणों में बैठ के उनसे ज्ञान ज्ञान प्राप्त करने का प्रयास करो।
हम्म। अशोक सर, ज्ञान एक अखिलेश यादव ने भी दिया है नीतीश कुमार को।
जब हाँ बस बस।
अखिलेश यादव ने बड़ा खुलकर कह दिया कि नीतीश कुमार को मोदी से, मोदी सरकार से अपना समर्थन वापस ले लेना चाहिए।
<laughs> आप
आपको क्या लगता है कि नीतीश कुमार पहली बात तो ये अखिलेश यादव का ज्ञान एक्सेप्ट करेंगे कि नहीं करेंगे?
प्रज्ञा पहले नहीं नहीं सवाल यह है कि ज्ञान देने के लिए ज्ञान देने वाले बहुत है, रिसीव करने के लिए एंटीना चाहिए।
हम्म।
यदि आपका एंटीना ठीक नहीं होगा तो आपके यहाँ सिग्नल्स नहीं आते।
हम्म। हम्म।
क्या नीतीश कुमार का एंटीना अभी ठीक है कि जो सिग्नल लेंगे? क्या नीतीश कुमार लोहिया और जयप्रकाश नारायण के नाम से राजनीति नहीं करते? क्या लोहिया और जयप्रकाश नारायण के नाम से राजनीति करने वाले लोगों को वर्तमान में देश में क्या चल रहा है? क्या लोहिया और जयप्रकाश नारायण की विचारधारा ये सहन करती जो अभी देश में चल रहा है वर्तमान में?
हम्म। हम्म।
और इसके बावजूद यदि नीतीश कुमार वहां चले गए, इसका मतलब नीतीश कुमार के लिए लोहिया, जयप्रकाश नारायण, समाजवादी विचारधारा ये सिर्फ फोटो फ्रेम किए हुए सर्टिफिकेट है,
हम्म।
ये सिर्फ दीवार की शोभा बढ़ा रहे हैं।
लेकिन कहते हैं सर अखिलेश यादव और नीतीश कुमार की बनती बहुत है। अब अखिलेश यादव ने कोई बात कही है तो नीतीश कुमार उसको सुनेंगे जरूर।
बहुत बहुत सुनेंगे जरूर। और नीतीश कुमार भी डरे हुए हैं, नीतीश कुमार के यहाँ भी चुनाव है, नीतीश कुमार को भी लगता है मेरा हश्र
सर नीतीश कुमार को किस बात का डर है?
नीतीश कुमार को डर यह है कि उनकी जनता दल यूनाइटेड खा नहीं जाए बीजेपी पूर्ण रूप से, जैसी बाकी जगह पे उन्होंने पूर्ण, और स्थिति वैसी ही है आजकल।
हम्म हम्म हम्म।
नीतीश के कई सांसद बीजेपी के पक्ष में जाने को तैयार है। नीतीश जिनको मंत्री बना लेता है कैबिनेट में, वो बीजेपी की भाषा बोलना शुरू कर देता है। बीजेपी के कई स्लीपर सेल नीतीश के आजू बाजू है, नीतीश उससे भी परेशान है।
हम्म। और सर भाजपा का तो इतिहास रहा है, जिस पार्टी के साथ गठबंधन किया है उसको खा गई है पूरी तरह से।
तो नीतीश के बिल्कुल देखिए, भाजपा एक ऐसी पार्टी है जो पूरे राष्ट्र में व्याप्त होना चाहती है, और क्यों नहीं हो, मुझे प्रज्ञा जी मुझे बताइए। कोई भी राजनीतिक दल है वो पूरा भारतवर्ष पे हर राज्य में अपनी वजूद चाहेगा और भारत हाँ कद बड़ा करना चाहता है, और हर राजनीतिक दल को अधिकार है, हर राजनीतिक दल को अधिकार है, जो नहीं करता वो मूर्ख है।
कद बड़ा करना चाहते हैं। बिल्कुल है, लेकिन पार्टियां तोड़कर। हम्म।
नहीं नहीं, फिर आप जाएंगे कैसे दूसरे राज्य में जहां आपको कोई जानता ही नहीं, तो आप किसी की उंगली पकड़ के जाएंगे।
हम्म। हम्म।
महाराष्ट्र में बीजेपी शिवसेना की उंगली पकड़ के गई, बड़ा भाई बड़ा भाई बोल के गई।
हम्म।
वो बड़ा भाई को कब बुढ़ापा आ गया और छोटे भाई ने कब सत्ता पकड़ ली और बड़े भाई के गले पे एक लपड़ मार के नीचे घर में बिठा दिया, पता भी नहीं पड़ा।
हम्म। हम्म।
ऐसा ही बड़ा भाई बन के वो वहां चले गए, उड़ीसा में चले गए।
उड़ीसा, नवीन पटनायक।
नवीन पटनायक को पता ही नहीं पड़ा पैरों की जमीन कैसे खिसक गई। ऐसे ही बड़ा भाई बन के वो अकाली दल को हाश रास्ते पे ले आए। ऐसा ही साथी बन के पीडीपी के साथ गए। इस चुनाव में पीडीपी की स्थिति क्या है वो देख लिया आपने।
हम्म हम्म।
तो ये कई जगह पे बीजेपी ऐसी ही करेगी क्योंकि बीजेपी को जल्दी करना है। देखिए, संघ और बीजेपी में दो बेसिक डिफरेंसेस है।
हम्म।
संघ बड़े स्लो प्रोसेस से चलता है। संघ कहता है कि 20 साल और लगे तो चलेगा, लेकिन अपने हिसाब से चलना चाहिए।
हाँ।
बीजेपी खासकर 2014 के बाद बीजेपी की भूख इतनी बढ़ गई है और मानो समय खत्म हो गया है। होता है ना, जब डॉक्टर बोलता है घर में बुजुर्ग को कि बस इनके पास अब एक छह महीने से ज्यादा टाइम नहीं है, उसी छह महीने में बच्चों की एंगेजमेंट भी हो जाती है, शादी भी हो जाती है, आनंद फानन में बोलते रिसेप्शन मेरे जाने के बाद करना, लेकिन मेरे सामने शादी हो जानी चाहिए।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
तो शायद ऐसा कुछ बीजेपी में हो गया है कि सारी राज्यों में मेरी सरकारें चाहिए, फिर किसी और की आई तो उसको तोड़ो फोड़ो, ईबी सीढ़ियां लगाओ, कैसा भी करके एन के प्रकरण मुझे सत्ता में वहां जाना है, मुझे सत्ता चाहिए, क्योंकि मैं सत्ता में रहूंगा तो मैं कहूंगा कि भाई मैं पूरे भारत वर्ष पर व्याप्त हूं।
हम्म। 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 हम्म।
यही कर्नाटक में किया उन्होंने, यही उन्होंने तेलंगाना में करने का प्रयास किया, यही उन्होंने अब आंध्र प्रदेश में वो चंद्रबाबू नायडू के साथ गए, तो चंद्रबाबू नायडू भी बड़े कॉशियस है।
हम्म।
चंद्रबाबू नायडू भी कब रास्ता हाथ छोड़ देंगे पता नहीं, क्योंकि उनने पहले भी ऐसा एनडीए के साथ, अटल, अटल जी के साथ उन्होंने अलग होकर कर, कर लिया था अपने आप।
हम्म। हम्म, हम्म।
तो वो भी गोधरा हत्याकांड का, गोधरा कांड के बाद उन्होंने गोधरा का नाम लेके सरकार से दूर हो गए थे। तो कई ऐसी चीजें हैं, हर आदमी कॉशियस है, ऐसा नहीं कि हर आदमी, भाई उद्धव ठाकरे ने समझ लिया था कि ये अब, अब समय आ गया है हमारा, ये खा जाएगा।
हम्म।
एक कहानी है प्रज्ञा जी, और मैं कहानी सुना रहा हूँ, इसका मतलब दर्शकों को भी हाथ जोड़ के विनती करता हूँ कि मैं जब कोई कहानी सुनाता हूँ तो उस कहानी का मकसद समझ लीजिएगा।
हम्म।
वो कहानी में जो किरदार है उसको जोड़िए मत किसी राजनीतिक दल से या व्यक्ति से।
हम्म।
एक और ये सच्ची कहानी है। एक जैसे हम हमारे यहाँ कुत्ते बिल्ली पालते हैं, विदेशों में लोग अजगर भी पाल लेते हैं, सांप भी पाल लेते हैं, आप मिडिल ईस्ट में लोग शेर चीते भी पालते हैं।
हम्म। हम्म।
तो एक इंसान ने अजगर पाला था और वो अजगर से बड़ा स्नेह था उसका, और वो अजगर भी उसको पूरा खाने को देते थे, अजगर उसके साथ इटलिया करता था।
हम्म।
तो उसने परेशान होके उसने वेटरनरी डॉक्टर को पूछा कि एक सप्ताह हो गया मेरे अजगर ने कुछ खाया नहीं, कुछ भी खिलाता हूं वो छोड़ देता है, खाता नहीं। तो वेट ने कहा कि डू यू, क्या आपको उसके उसके और विचार में कुछ परिवर्तन लगता है क्या आपके उसके बिहेवियर में?
हम्म।
और बोले नहीं, मैं चाहता हूं कि वो बीमार हो गया होगा, एक बार आप चेक कर ले। तो बोले बीमार नहीं, और मुझे बताइए उसकी परिवर्तन क्या क्या है, क्योंकि जिस जाति का अजगर आपके पास है, मैं उस जाति के अजगर हमने पढ़ा है उसको। तो बोला परिवर्तन यही हो गया है कि वो रोज एक बार आके मेरे साथ लेट के जाता है, बस कुछ नहीं, ऐसा मेरे साथ लेटता है और फिर उतर जाता है पलंग से।
हम्म, हम्म, हम्म।
उन्होंने कहा कि आपने बहुत अच्छा किया है, मेरे पास आ गए, आप तुरंत फॉरेस्ट वालों को बुला के ये अजगर फॉरेस्ट में छोड़ दीजिए।
बोले क्यों? बोले अजगर अब आप, आपको निगलना चाहता है।
हम्म।
और वो रोज आके आपके पास लेट के ये देखता है कि वो आपको पूर्ण रूप से अपने पेट में ले पाएगा कि नहीं ले पाएगा, ये जजमेंट ले रहा है।
हम्म।
तो किसी भी इंसान को, किसी भी राजनीतिक दल को दूसरे राजनीतिक दल से इतना ही डिस्टेंस रखना चाहिए कि जब वो आपको नाप रहा तो आप समझ जाना चाहिए कि वो निकल जाएगा।
हम्म। हम्म। तो नीतीश कुमार तो कब से नप रहे हैं सर?
नप रहे, लेकिन नीतीश कुमार अब करे तो नीतीश कुमार नप रहे हैं, नीतीश कुमार भी बीच बीच में दिखाते हैं।
इतने उदाहरण तो आपने ही दे दिए।
हो सकता है कि अखिलेश के समझाने पे ही नीतीश निकल जाए, लेकिन नीतीश जी को भी पता है कि वो अकेले निकलने से कुछ नहीं होगा।
हम्म।
नीतीश जी को ये नानी सरकार है नीतीश नायडू की, नीतीश नायडू को लेकिन निकलना पड़ेगा, साथ में लेके जाना पड़ेगा, वो बात अलग हो गई।
हम्म। हम्म। दोनों को साथ।
लेकिन एक, एक मूवमेंट
लेकिन नायडू को विशेष राज्य का दर्जा विशेष पैकेज के साथ का ऑफर करके मनाया जा सकता है।
मैंने नहीं, वो अभी वहां पे क्या है, नायडू इनके लिए, बीजेपी के लिए भी दुखदाई हो गए हैं, क्योंकि यहाँ आपके Uttar pradesh में आप मस्जिदों पे कपड़ा डालते हैं
हम्म। हम्म।
ताकि कावड़िया की नजर न पड़े मस्जिद पे, और वहां मस्जिदों को अनुदान है।
हम्म हम्म हम्म।
महाराष्ट्र में एकनाथ शिंदे की सरकार ने अब मदरसे के टीचर्स की तनख्वाह दुगनी तिगनी कर दी,
हाँ हाँ बिल्कुल।
तो फिर आप Uttar pradesh में एक बात करेंगे, मध्य प्रदेश में, महाराष्ट्र में एक बात करेंगे, और वहां पे या मस्जिद को ढक देंगे, वहां मस्जिदों को दस हजार रुपये मेंटेनेंस देंगे, कलर करो, मेंटेनेंस करो।
हम्म। हम्म।
ये लोगों को भी समझ में आता है क्योंकि कम्युनिकेशन का समय है, डिजिटल कम्युनिकेशन ने सारी खबरें इधर से उधर फ्रैक्शन ऑफ सेकंड में चली जाती है, दो मिनट के अंदर।
हम्म हम्म।
तो लोग समझ रहे हैं कि आपकी मनीषा क्या है, आप सत्ता के लिए कितना झुक सकते हो, आपका हिंदुत्व क्या है, आपका मुस्लिमों के प्रति क्रोध कितना है।
हम्म। हम्म। हम्म अच्छा। हम्म। अशोक सर, सत्ता से याद आया, क्या हरियाणा में मिली जीत क्या मोदी सरकार के लिए जीत की गारंटी है? क्या अब मोदी सरकार को कोई हिला नहीं सकता? क्या अब narendra modi सुरक्षित हो गए हैं? मैं ये समझना चाहती हूँ कि अभी महाराष्ट्र के चुनाव है, बिहार के चुनाव है, आपका क्या मानना है?
नहीं, ऐसा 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 नहीं होता, ऐसा नहीं होता।
हम्म।
Uttar pradesh के चुनाव, Uttar pradesh की राजनीति, मैं हमेशा कहता हूँ, हमारे देश में जितने राज्य है अट्ठाईस उनतीस, हर राज्य की अपनी एक तासीर है, हर राज्य अपना एक अलग बिहेव करता है।
हम्म हम्म हम्म।
क्या हरियाणा में जो किया, क्या वो उन्होंने बंगाल में नहीं किया था? क्या हुआ बंगाल में? बंगाली अस्मिता का पत्ता इतना तेज चला कि ममता जरूरत से ज्यादा सीटें लेके गई विधानसभा में, और लोकसभा में भी उसने इनको हाथ नहीं पकड़ने दिया, क्योंकि वहां बंगाली अस्मिता है।
हम्म। हम्म।
अब हरियाणा के बाद महाराष्ट्र की सरकार है, झारखंड की सरकार है। झारखंड में आदिवासी अस्मिता का सवाल है, झारखंड के मिनरल रिसोर्स को बचाने का सवाल है।
हम्म।
जिसको आपने करप्ट बोला वो तो करप्ट नहीं निकला।
भाई जिसको आपने जेल डाला, जिस हेमंत सोरेन को, जमानत के समय तो जज साहब ने कह दिया कि उस ज़मीन से कोई लेना देना ही नहीं इसका।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
अब महाराष्ट्र की राजनीति देखिए, महाराष्ट्र में मराठा वर्सेस ओबीसी करने का प्रयास करेंगे, जैसा जाट वर्सेस नॉन जाट करने का प्रयास किया।
हम्म। हम्म हम्म।
लेकिन वो होगा क्या, सवाल ये है, प्रश्न एक।
हम्म।
दूसरी बात, महाराष्ट्र में मतलब जितने निर्णय सरकार में हो, सरकार जब थी पिछले दो साल में नहीं हुए, उससे ज़्यादा निर्णय मुझे लगता है पिछले एक पंद्रह बीस दिनों में हुए हैं।
हम्म हम्म। हम्म।
हमारे यहाँ रोज कैबिनेट मीटिंग होती है और रोज निर्णय होते हैं।
हम्म।
आज आज कैबिनेट मीटिंग हुई अड़तीस निर्णय, थर्टी एट।
हम्म।
उसके पहले जब विधानसभा खत्म होने के बाद, विधान आखिरी विधानसभा का सत्र होने के बाद, तो चुनाव आयोग का काम होता है कि चुनाव डिक्लेयर करें।
हम्म।
चुनाव आयोग उस प्रोसेस में रहता है और सरकार की तमाम राजनीतिक दल जो होते हैं वो चुनाव की तैयारी करते हैं।
हम्म।
कैबिनेट मीटिंग लेके दनादन दनादन वो निर्णय देते हैं कि जिस निर्णय का कोई प्रोविज़न ही नहीं बजट में। नितिन गडकरी ने कहा था कि आप इतना बजट इतने घोषणाएँ कर रहे हैं, लेकिन उसका प्रोविज़न कहाँ है, पैसा कहाँ से लाओगे?
हम्म हम्म।
हम कोई काम करते हैं, हम दिवाली भी मनाते हैं तो उसका एक बजट होता है दिवाली, उस बजट से ज्यादा खर्चा होगा तो हमको भी इधर उधर झांकना पड़ता है।
हम्म।
महाराष्ट्र में करीब करीब आठ लाख करोड़ का कर्जा है महाराष्ट्र
हम्म।
में। ये इस सरकार ने हाल ही में जो घोषणाएँ की उससे महाराष्ट्र का वित्तीय घाटा दो लाख करोड़ हो गया है। तो आप आप ये समझ लीजिए कि हम अब डेप्ट पोजीशन जो हमारा घाटा कर्जे को जोड़ा तो दस लाख करोड़ का हो गया है, जो महाराष्ट्र की जीडीपी के तीन प्रतिशत से ऊपर जाता है, जो अच्छी वित्तीय स्थिति नहीं, बीमार वित्तीय स्थिति को इंडिकेट करता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
आज अजित पवार कैबिनेट मीटिंग में आए, अजित पवार के पास वित्त मंत्रालय है। अजित पवार लगातार लगातार कई योजनाओं को टाल रहे थे क्योंकि उनको भी पता है पैसे कहाँ से लाएँगे।
हम्म। हम्म।
लेकिन आज अजित पवार आए, दस मिनट बैठे, क्योंकि दस मिनट प्रस्ताव चलता रहा रतन टाटा जी, स्वर्गीय रतन टाटा जी को श्रद्धांजलि देने का, और श्रद्धांजलि खत्म होते से ही अजित पवार वॉकआउट कर गए मीटिंग से, क्योंकि वो उन हाँ क्योंकि वो तमाम जो आज निर्णय लेने थे वो सब वित्त मंत्रालय पे उसका अनुमोदन चाहिए था।
हम्म। हम्म हम्म। यस मीटिंग छोड़कर चले गए। तो सर खबरें तो ये भी आ रही हैं कि आज शाम को क्या आज शाम को प्रेस कॉन्फ्रेंस करके गठबंधन तोड़ने का ऐलान कर सकते हैं, ये खबरें चल रही हैं सर।
बगैर वित्त मंत्रालय के नहीं, कहाँ नहीं नहीं कहाँ जाएँगे वो, सवाल वो है।
हम्म।
देखिए, इंडिया गठबंधन में उनके लिए जगह नहीं,
हम्म। ऐसा क्यों बोल रहे हैं सर आप?
एब्सोल्युटली जगह नहीं। इसलिए बोल रहे हैं कि इतना पानी बह चुका है गोदावरी कृष्णा में महाराष्ट्र के, और ये मैंने वैयक्तिक रूप से शरद पवार से वन टू वन बात करी।
हम्म।
मैं प्रज्ञा जी, ये मैं अपनी और उनकी शरद जी की निजी बात बताता
जी।
हूँ। उनका एक मतलब सबको पता है कि यदि ये पूरा कुनबा वापस आ गया तो शरद पवार के प्रति जो सिंपैथी है वो खत्म हो जाएगी।
हम्म।
शरद जी को, शरद जी के साथ कौन खड़ा रहा? शरद जी के साथ वो कार्यकर्ता खड़ा रहा जिस कार्यकर्ता को कभी अजित पवार और ग्रुप ने ऊपर आने नहीं दिया।
हम्म।
फिर अजित पवार वापस आएंगे तो वो कार्यकर्ता कितना हतोत्साहित हो जाएगा, पार्टी समाप्त हो जाएगी। अजित पवार के साथ कोई कार्यकर्ता नहीं है, सब लोगों ने देख लिया लोकसभा में, जो भी कार्यकर्ता है शरद पवार के पास है। तो अजित पवार के साथ जितने लोग गए उनमें से दो या तीन विधायक वापस आए तो शायद वो भी इस कंडीशन पे कि वो चुनाव नहीं लड़ेंगे, पार्टी में आ जाएंगे, चुनाव नहीं लड़ने को मिलेगा।
हम्म।
अजित पवार की तो वापसी नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है। परिवार में वापसी हो सकती है, राष्ट्रवादी कांग्रेस में नहीं।
हम्म।
तो वो कहां जाएंगे? अच्छा, वो, वो शिवसेना भी नहीं उनको आने देगी, क्योंकि भाई सबको तकलीफ तो है ना, सिंपैथी सबको मिल रही है, सहानुभूति की लहर खत्म हो जाएगी यदि अजित पवार वापस आएंगे।
हम्म।
फिर लोग कहेंगे कि ये सोची समझी साजिश थी और ये, ये शरद पवार हमेशा झूठी बोलते हैं, शरद पवार ही करवाते हैं और फिर वापस ले लेते हैं।
हम्म।
शरद पवार की क्रेडिबिलिटी पे सवाल है और इस उम्र में, इस स्टेज पे शरद पवार अब कोई क्रेडिबिलिटी पे सवाल उठाना नहीं चाहते अब,
हम्म, हम्म। हम्म।
तो वो एक वापसी नहीं है। तो वहां एक थर्ड फ्रंट बन सकता है।
हम्म।
थर्ड फ्रंट में कौन है? बच्चू कड़ू है, जो अमरावती के दो, अमरावती जिले के दो सीटों पर सीमित है।
जी।
एक, एक शेट्टी है, वो शेट्टी साहब कोल्हापुर हातकंगला उस एरिया में दो, एक दो सीटों पे सीमित है।
हम्म।
और कौन है? राज ठाकरे तो कहीं है नहीं। टोटल मिला के दो ढाई प्रतिशत का वोट थर्ड फ्रंट का भी नहीं है।
हम्म।
वहां अजित पवार जाके क्या करेंगे?
हम्म।
राजनीतिक संन्यास लेना कि कोई सुसाइड है। ये पूरा लगातार अपमानित कर उनको ऐसी स्थिति में ला रहे कि वो छोड़ दे।
हम्म, हम्म, हम्म।
ये अजित पवार की पॉलिटिकल समझ होगी।
तो सर ये तो वही वाली बात हो गई, वही कहावत, ना घर के रहे ना घाट के।
घाट के रहे। ये अजित पवार, अजित पवार की गलती। अजित पवार ने कहा कई बार, कई बार कहा ये जो आप कह रही है घर के ना घाट के, उन्होंने कहा कि मेरे से गलती हो गई, पार्टी छोड़ना मेरे से गलती हो गई, पत्नी को चुनाव लड़वाना गलती हो गई।
हम्म। अच्छा अशोक सर, एक आखिरी एक आखिरी सवाल आपसे यह है कि इस हरियाणा की जीत का असर महाराष्ट्र के चुनाव पर क्या पड़ने वाला है? क्या भाजपा के लिए बहुत कॉन्फिडेंस वाला चुनाव होने वाला है? क्योंकि बड़े आशंकाएं जताई जा रही हैं कि जो हरियाणा में हुआ वैसे महाराष्ट्र में भी भाजपा कर सकती है।
नहीं, ऐसा नहीं, ऐसा नहीं। जो गुजरात में हुआ वो यूपी में हुआ क्या? जो मध्य प्रदेश में हुआ वो महाराष्ट्र में क्यों नहीं हुआ?
हम्म। हम्म।
मध्य प्रदेश में उनतीस की उनतीस लोकसभा सीटें आई, महाराष्ट्र में क्यों सिंगल डिजिट नौ पे अटक गए?
जी। हम्म, हम्म।
हर राज्य की इश्यूज अलग है। देखिए, महाराष्ट्र में गुजरात वर्सेस मराठी ये अस्मिता की लड़ाई है।
हाँ।
गुजरातियों ने महाराष्ट्र छत्रपति शिवाजी महाराज का बदला लिया, छत्रपति शिवाजी महाराज ने सूरत पे हमला बोल दिया तो उन्होंने मुंबई पे हमला बोल के तमाम, मतलब राजनीतिक हमला बोल के तमाम उद्योग गुजरात ले भागे।
हम्म। जी।
मुंबई के बड़े-बड़े ऑफिसेस गुजरात शिफ्ट हो रहे हैं, वो मुंबई को खाली करना चाहते हैं क्योंकि मुंबई की लड़ाई थी, गुजरात मुंबई चाहता था, वो महाराष्ट्र को मिली, उसका बदला ले रहे, ये है।
हम्म। हम्म।
गुजराती वर्सेस मराठी अस्मिता का एक लड़ाई है।
जी।
उसके बाद राजनीतिक दल तोड़ा, गैर गैर कानूनी रूप से तोड़ा, ईडी सीबीआई का ऊपर डर दिखा के तोड़ा, इसलिए उनको अपने शरद पवार, अपने उद्धव ठाकरे के साथ गलत किया इन गुजरातियों ने, इसलिए वो है।
जी। हम्म। हम्म।
दूसरी बात, भारतीय जनता पार्टी में बाहर के लोग इतने आ गए कि अंदरूनी बाहर, बाहर अंदरूनी और बाहर की ये बहुत बड़ी लड़ाई वहां पे है।
हाँ।
ऐसी कई लड़ाइयां हैं। महाराष्ट्र के इश्यूज अलग है। फिर महाराष्ट्र एक महाराष्ट्र नहीं है हरियाणा सरकार। हरियाणा तो हिमाचल पंजाब से निकला हुआ एक प्रदेश है हरियाणा, जो हरियाणवी बोलता है, दस जिलों का। महाराष्ट्र तीन अलग अलग जगह से निकली हुई एरिया से बना है, उसे संयुक्त महाराष्ट्र बोलते हैं।
जी। हम्म।
निजाम से मराठवाड़ा आया, सीपी बेरार से विदर्भ आया, मुंबई राज्य से, मुंबई राज्य से खानदेश का कुछ पोर्शन और कोकण और पश्चिम महाराष्ट्र आया। तो इनकी तासीर अलग है,
हम्म। तो क्या क्या देख रहे हैं आप महाराष्ट्र में भाजपा की हालत फिलहाल आज के दिन?
इनके इश्यूज अलग हैं। हाँ, महाराष्ट्र में हरियाणा के जीत से महाराष्ट्र में कांग्रेस की बार्गेनिंग पावर कम हो गई।
हम्म।
कांग्रेस जो सीट शेयरिंग में ज्यादा मांगती थी वो औकात में आ गई
यस।
कि आपको सीट देके क्या करेंगे, आप तो हारते हो, हरियाणा नहीं संभाल पाए, आप हम जो देते वो ले लो और हमारे साथ चुनाव जीत लो।
हम्म हम्म। हम्म। और भाजपा की हालत क्या है आ, आज की तारीख में?
इस पोजीशन पे
आज चुनाव हो जाए तो भाजपा की हालत क्या है?
भाजपा हार जाती, चुनाव सत्ता में नहीं आती वहां पे,
अच्छा, चलिए अशोक सर बहुत बहुत शुक्रिया।
और बुरी तरह से हार जाती।
हम्म, चलिए बहुत बहुत शुक्रिया समय दिया आपने। दर्शकों का भी बहुत बहुत आभार। हम फिर मिलेंगे अगली चर्चा में। अभी के लिए इतना ही। नमस्कार, जय हिंद। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।